हेलो एवरीवन, तो बहुत से लोग मुझे मैसेज करते हैं कि भैया हम minoxidil को बैक और मतलब साइडों में भी लगाना होता है इस एरिया में। तो आज के वीडियो में कंप्लीटली बताऊंगा कि आपको minoxidil को किस एरिया में लगाना चाहिए, आपको बैक में भी यूज़ करनी चाहिए या साइड में भी यूज़ करनी चाहिए, जिससे आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे, किस वे से यूज़ करनी चाहिए तो कंप्लीटली बताऊंगा। बट उससे पहले इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर दो जल्दी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दो ताकि लेटेस्ट वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहे। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। ओके, तो सबसे पहले आप लोगों को पता है minoxidil का काम क्या है, आपकी स्कैल्प का ब्लड सर्कुलेशन हाई करना। जैसे कि नर्व्स को चौड़ा कर देती है, उसके कारण क्या रहता है, आपकी स्कैल्प का ब्लड फ्लो बढ़ जाता है। अब मान लो मुझे यहाँ का ब्लड फ्लो बढ़ाना है तो मैं यहाँ minoxidil लगा के छोड़ दूंगा और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ब्लड हाई हो जाएगा मेरे हैंड्स में, ठीक है। तो इसी वजह से आप स्कैल्प पे यूज़ करते हो, स्कैल्प का आपकी ब्लड सर्कुलेशन हाई हो जाता है। अब यहाँ पे काफ़ी लोग मुझे बताते हैं कि भैया मैं यहाँ भी minoxidil यूज़ कर रहा हूँ, मेरी 1 ml से ज़्यादा minoxidil यूज़ हो जाती है। मैं मतलब हैरान हो जाता हूँ, ऐसे लोग मुझे मैसेज करते हैं। मैं कहा यार मैं पर्सनली यूज़ कर रहा हूँ, मेरी तो 1 ml से ज़्यादा लगी नहीं आज तक मैंने अपनी स्कैल्प पे यूज़ किया है। फिर मैं उनसे पूछता हूँ कि भाई आप यूज़ कहाँ कर रहे हो, किस वजह से यूज़ कर रहे हो। मैं मतलब उनसे सीधा ही बोल देता हूँ आप साइड और बैक में भी लगा रहे हो। कहते हैं हाँ भैया मैं साइड में भी लगाता हूँ और बैक में भी लगाता हूँ। उनको लगता है कि उनके हेयर्स काफ़ी अच्छे आ जाएंगे, इससे बहुत अच्छे हो जाएंगे हेयर्स, ऐसा लगता है। पर यह नहीं सोचते कि इससे आपकी स्कैल्प को आदत हो जाएगी minoxidil से और इतनी minoxidil लगाने की ज़रूरत भी नहीं है आपको। और साइडों में तो बिल्कुल भी नीड नहीं है कि आप minoxidil को यूज़ करो। देखो साइड में minoxidil यूज़ क्यों नहीं करनी, सबसे पहले आपको मैं बताता हूँ, जिसकी भी baldness आती है, आपने देखा होगा, खुद देख लेना, कहीं भी आप फोटोज देखोगे या किसी की भी baldness अपने नियर बाय या कोई भी अंकल दिखता है उनकी देख लेना, उनके बैक के हेयर्स या आपके जिनकी भी baldness आ गया उनके बैक या साइड के हेयर्स हमेशा सलामत रहेंगे, वहीं पे पड़े रहेंगे, कोज यहाँ के हेयर्स नहीं जाते। मेनली डीएसटी यहाँ आपके फ्रंट ऊपर मतलब ज़्यादा हार्म करता है और ब्लड सप्लाई भी मेनली ऊपर एरिया में कम होती है, ठीक है, यहाँ पे नहीं होती बिल्कुल भी, यहाँ के हेयर्स पड़े रहते हैं। स्ट्रेस रहता है तो भी सबसे ज़्यादा इफेक्ट अपर एरिया में पड़ता है, तो इसलिए आपको साइड में बिल्कुल भी नीड नहीं रहती यूज़ करने की। आपको कहाँ यूज़ करनी चाहिए, मैं आपको साइड में पिक शो कर रहा हूँ। इस एरिया में देखो, जैसे कि यहाँ से ये वी बन रहा है, यहाँ से लेकर इस एरिया में गोलाई में आपको minoxidil को यूज़ करना होता है, यहाँ से देख सकते हो इस वे से, ठीक है। इस एरिया में कंप्लीटली आपको यूज़ करना होता है। ऐसा नहीं कि आप साइडों में लगा रहे हो बहुत ज़्यादा ज़्यादा, आप किस वे से यूज़ कर सकते हो, हेयर लाइन पे यूज़ करो, यहाँ से पूरा बीच बीच में लगाओ, अच्छे से पैटर्न करके लगा सकते हो। एक डॉट यहाँ पर, मतलब एक बूंद यहाँ पर लगा सकते हो ड्रॉप, ठीक है, मसल दिया, एक ड्रॉप इस मतलब फ्रंट पे लगा सकते हो, मसल दिया, ताकि एक तो आपकी हेयर लाइन अच्छी रहे और पीछे हेयर्स अच्छे से आते रहें। तो इसलिए इस वजह से आपको यूज़ करना चाहिए। बैक में आपको बिल्कुल यूज़ नहीं करना minoxidil को, ना ही आपको साइडों में minoxidil को यूज़ करना। अब आप में से बहुत से लोगों के ये भी क्वेश्चन होंगे कि भैया फिर साइड के हेयर्स अच्छे कैसे होंगे, कैसे आएंगे, आपके साइड के हेयर्स कैसे अच्छे होंगे, आप साइड में minoxidil यूज़ करते हो, ऐसा नहीं रहता। देखो आपका ब्लड फ्लो यहाँ से हाई हो रहा है। जैसे ही आप minoxidil यहाँ अप्लाई कर रहे हो तो आपका ब्लड कहाँ से आएगा, यहाँ से होता हुआ आएगा, ठीक है, बियर्ड एरिया से होके, आपके फोरहेड से होके यहाँ पे आएगा, ठीक है। ये साइडों से भी होता हुआ आएगा, तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली आपका ब्लड पहुँच जाएगा। जो भी न्यूट्रिशंस वाइटामिन वगैरह वो ब्लड के थ्रू पहुँच जाएंगे। आप ओनली फ्रंट पे अप्लाई करोगे, यहाँ पे जो ब्लड आ रहा है वो सारी आपकी बॉडी फेस वगैरह से होता हुआ आएगा, तो इसलिए यहाँ के आपके अच्छे हो जाएंगे। कुछ लोगों को तो बियर्ड में भी रिजल्ट अच्छे देखने को मिल जाते हैं जो लोग minoxidil को यूज़ करते हैं। कुछ लोगों की तो बियर्ड और ही ज़्यादा हो जाती है, यहाँ पे भी हेयर्स देखने को मिल जाते हैं। तो ये सब चीज़ें भी देखने को मिल जाती हैं काफ़ी लोगों को। तो यही रहता है, सिंपल सा फंडा है, आपको सिर्फ ऊपर ऊपर अप्लाई करना है। ऐसी गलती बिल्कुल भी मत करना और मत करो। इससे क्या होगा, आपके minoxidil के रिजल्ट्स बहुत जल्दी कम हो जाएंगे आना। फिर आप बोलोगे कि भैया मेरे रिजल्ट्स आना कम हो गए, मैं इतने टाइम से minoxidil यूज़ कर रहा हूँ, और आप मनी भी वेस्ट करते रहोगे, इतनी इतनी minoxidil अप्लाई कर लेते हैं, डेढ़ डेढ़ एम एल लोग यूज़ करने लग जाते हैं। ऐसे मत किया करो, डॉक्टर की गाइडेंस में रहा करो, डॉक्टर से अपने पूछते रहा करो कितनी मुझे minoxidil यूज़ करनी चाहिए स्कैल्प में। हालांकि डॉक्टर आपको बोलते भी है कि 1 एम एल आपको स्कैल्प में लगानी है, अब आप 1 एम एल का सोच लेते हो कि मुझे पूरी मतलब अपने हेयर्स पे लगानी है, ऐसा नहीं करना चाहिए। हाँ, मान लो अगर आपने मतलब अभी minoxidil यूज़ करना स्टार्ट किया, यहाँ पे आपके मतलब मान लो पैचेस वगैरह थोड़े हो गए हैं और ऊपर भी hair fall हुआ हुआ है, तो आप ऊपर अप्लाई करोगे तो भी यहाँ पे हेयर्स आ जाएंगे। अब कुछ लोगों को क्या करते हैं डॉक्टर, सिर्फ मान लो कोई यंग एज का बच्चा था, टीनेजर्स हो गया, तो उसके कोई दिक्कत के कारण बीच में पैच वगैरह बन गए बैक साइड में, ऊपर के हेयर्स अच्छे पड़े हैं, तो उनको सिर्फ वो पैच पे लगाने के लिए सोल्यूशन दे देते हैं डॉक्टर। तो इसलिए डॉक्टर की गाइडेंस में रहना चाहिए आपको। मैं तो आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन देता रहता हूँ, देता रहूँगा, ताकि आपको अच्छे से पता लग पाए, ठीक है। तो इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखना और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। मैं ऐसी वीडियोस आपके लिए लाता रहूँगा। इंस्टा फॉलो कर लेना, कोई भी क्वायरीज रहती है या आपको मेरा प्लान लेना स्किन से रिलेटेड, हेयर से रिलेटेड, तो आप मुझे यहाँ पे मैसेज करके ले सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।